वतफन का मामला सामने आया है नाम और धरम बदलकर यूवक ने यूपती से दोस्ती की हिंदू-यूअक बनकर फेसबुक पर यूपती से की थी दोस्ती यूपती ने यूउख पर अवैद संबंद बनाने का आरूप लगाया है आरोपी यूत नाम का असली नाम खालिद चौदरी बताया जा रहा है यूपती की शिकायत पर पुलिस ने मामला दर्च किया थाना विकास नगर इलाके की एक घटना बताई जा रही है में एक लड़के से बात करने लगी थी दीपक नाम था और मैं उससे जब चार-पाश महीने बाद मिली तो मिलने के बाद जब हम रिलेशन में आए तो मुझे पता चला कि वो एक मूमडन लड़का है उसका नाम खालेच चोगरी है जो गाज़ेबाद मिर्जपूर में रहता ह जब मेरे को पता चला कि वो इत मुस्लीम है तो मैंने उसके साथ अपने सारे रिष्टे तोड़ने चाहे तो उसके लिए वो मुझे धंकी दिने लगा कि मेरे फोन में तुमारी बहुत सी वीडियो है और फोटो है और मैं एक बहुत बड़ा पत्रकार हूँ अगर मेरे साथ रिष्टा नहीं रखा तो मैं उनको सबको वैरल कर दूँगा और कुमारी बहुत बदनामी कर दूँगा तो इसकी चलते ही कि सर मुझे उसके साथ रिष्टा कंटिन्यू करना पड़ा तो दरम परिवर्तन का मामला ये सामने आया है इसी को लेकर गाज़ेबाद से ये मामला सामने आया है और उपी यूवक के असली नाम खालेद चौदरी बताया गया है इस यूवति को दीपक नाम से बात की फेस्बुक अकाउंट पर ये बात हुई है उसके बाद अब इस यूवति को जब ये पता चला कि ये यूवक मुस्लिम है और नाम बदल कर बात कर रहा है इसी को लेकर इसने इस यूवक से बात बंद करना चाहिए इसके बाद यूवक ने इसे धंकाया है यूवति और यूवति के बीच में अवیद संबंद बनाने का आरूप भी लगाय आरोपी युवक का अशली नाम खालिद चौधरी बताया जहा रहा है गाजयबाद का ये पूरा मामला है युपति की शिखायत पर पुलिस ने केस दर्च कर लिया है गाजयबाद का यह मामला जहां नाम और धरम बदलकर युवक ने युवक दोस्ती की बाचीत की हिंदी युवक बन कर फेस्बुक पर युवक्ती से दोस्ती की और युवक्ती से अवेद संबंद बनाने का आरोप लगा है इस यूप्ती ने आवेच संब्द बनाने का आरोप लगा है आरोपी यूवक का असली नाम खालीद चौधरी बताया जा रहा है इसी कबर को लेकर हमारे संब्दाता अनिल चौधरी हमारे साथ मौजुद है इस मामले पर क्या अपडेट है पुलिस ने क्या कारवाई किया है इस यूवक पर अभी तक जी इस तमाम जानकार के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद